नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चनल पर दोस्तों आज जो मैं वैकेंसी अपडेट लाए हूँ आप लोगों के लिए वो लाए हूँ मॉयल की तरफ से मेगनी जो और इंडिया लिमिटेड इसमें जो दोस्तों आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी वो देख देखते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं मॉयल एम ओ आई एल जिसका फोल्फाम होता है मैगनी जोल इंडिया लिमिटेड यहाइक गौवर्मेंट कंपनी है जिसका आपको देखने को मिलेगा हैड आफिस नागपूर में दोस्तों यहाइक मेटल माइन्स की कंपनी है जो कि गौवर्मेंट कंपनी है अगर आपकी इसमें जॉब लगती है तो आपकी जॉब है वो पर्मनेंट जॉब होगी और अच्छी जॉब होगी दोस्तों जैसा कि हम देख सकते हैं कि मॉयल के पास जो टूटल माइन्स है वो है 11 माइन्स जो कि महाराष्टरा एंड एमपी में फैली हुई है मदर प्रदेश में मैस लिखा हुआ है बट यह थोड़ा सा गलत हो चुका है इसके कारण जो है हम इसको महाराष्टरा और एंपी देख सकते हैं इसमें जो है आपको टूटल जो सील्टे देखने को मिलेगी 27 जिसमें मैनेजर के लिए चीफ मैनेजर के लिए सीनियर मैनेजर के लिए तो आईए देखते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं चीफ मैनेजर के लिए जो पोस्ट है वो है टूटल तीन पोस्ट जिसमें आपको क्वालिफिकेशन मांगा है बी बीटेक होना चाहिए इसके लावा जो है आपका फर्स्ट क्लास का जो है मैनेज certificate होना चाहिए payment आपकी रहेगी सतर हजार रुपए से लेके दो लाख रुपए तक आपकी जो एज लिमिट है वो बिलो फुर्टी टू इयर्स फुर्टी टू इयर्स से कम होना चाहिए इसके लावा experience दस साल का होना चाहिए इसके बाद अगर हम बात करें कि आपका senior manager के लिए तो senior manager के लिए जो qualification है वो है mechanical mechanical में जो है आपने B या BT किया हो इसके लावा जो है आपकी salary जो रहेगी वो रहेगी 60,000 रुपए से 1,80,000 रुपए तक इसमें जो है 3% increment भी होगा हर साल अगर overall बात करें तो जो है 14,15,000 रुपए जो है अपका approach रहेगा yearly payment अगर हम बात करें कि आपकी age क्या होने चाहिए तो आपकी जो age होना चाहिए वो होना चाहिए 38 years से कम इसमें जो total post है वो है 3 post जो तीनों है unreserved category से आप किसी भी category में आते हैं तो आप जो है unreserved category से form को apply करें जिसे जो है आपके selection होने के chance हो सकते हैं या बढ़ सकते हैं दोस्तों इसमें जो है आपको एक permanent job मिलेगी मौयल एक government company है जो भी experience मांगा है वो private या government दोनों का चल सकता है इसके लाव अगर हम बात करें civil overseer की तो civil में जो है आपको total number of post देख सकते हैं पोस्ट है एक OBC के लिए तीन unreserved category के लिए इसमें जो है आपका डिप्लोमा मांगा है civil engineering होना चाहिए उसमें डिप्लोमा इसमें जो payment होगी आपकी 12,200 रुपे से लेके आपकी 23,000 रुपे तक आपकी salary होगी age limit जो है आपका 40 years है 40 years से जो है आपकी age कम होना चाहिए experience जो है आपका 3 साल experience है qualification के बाद इसके बाद है आपका winding driver winding driver second के लिए जो है winding engine driver के लिए इसमें जो post है आपको इसमें देख सकते हैं आप 1st के लिए 1st के लिए 3 OBC के लिए undeserved category के लिए 6 और 1 EWS के लिए इसमें जो आपको salary मिलेगी वह मिलेगी 10,600 रुपे से लेके 19,000 रुपे तक इसमें जो है हम अनुमान लगा सकते हैं कि लगबख जो है 4.92 लेक्स आपको salary मिलने वाली yearly age limit जो है आपका 40 years से कम होना चाहिए आपकी age experience जो है आपका 3 साल का experience होना चाहिए winding engine driver के लिए जिसमें जो है आपके पास अगर second class winding engine driver का certificate है competency तो आप जो है form को apply कर सकते हैं इसमें जो qualification मांगा है आपका मांगा है first class winding engine driver certificate इसके जो है एसस्टी pass भी है तो आप जो है form को apply कर सकते हैं दोस्तों यह रहा from के जो है आपका कितना रुप्र ड्रामा डिमांड़ ड्राफर्प्र लगेगा डिमांड़ गफ्रम गे जो आपको लग使ते हैं कि अगर आप चीफ मेनेजर के लिए जो है अपलाई कर सकते हैं तो 500 रुपे जो है आपको लगेगा इसके लावा जो है अगर आपने दूसरे किसी के लिए अपलाई किया जैसा वाइंडिंग इंजन के लिए सिविल ऑवर्सियर के लिए अगर आप एश्टी एश्टी से बिल आपको जो हैं नां भरनांऑ Caesar तो यहां आपने जो भी 200 के माद्यांसे देना और इसमें जो हैं Ampok выдsa बirtile नाम इसके लावा आपकी जो भी हैं अब जो आपको एड्रेस सब कुछ इसके लावा और sack किस में पास किया सब कुछ जो है आपकी जनकारी होनाकी इस वो जो है आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं आपका जो है एक रिटान एक्जाम होगा रिटान एक्जाम के बेस्ट पर जो है आपका सिलेक्शन किया जाएगा दुस्तों यह रही सारी जानकरी अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब क करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं थैंक यो फ्रेंट थैंक्स फॉर वचिन दिस वीडियो